Hi students, welcome in the online classes of DAV school. As you know, in the class 6th G Science, we are on chapter second. Uh, some uh, one parents say that there is a visibility problem, उसके लिए कुछ सोल्यूशन किए गए हैं। Uh, आप पहले तो फ़ोन को ऐसे चौड़ाई में पकड़ें, ऐसे रोटेट कर लें, साफ दिखेगा। एक थोड़ा सा साइंस की बुक में जो वर्ड्स हैं वो थोड़े छोटे हैं, इसलिए थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। आज थोड़ा सा और बड़ा करके दिखाने की कोशिश की जा रही है। Please cooperate with us. Okay, our today's topic is keywords. In the previous lecture we complete the lesson reading. Okay, first uh, our keyword is balanced diet. A diet that contain all the nutrients in right proportion. Balanced diet क्या होती है? वो भोजन जो अपने अंदर सभी प्रकार के पोषक तत्व संतुलित, राइट प्रोपोर्शन मीन्स संतुलित, संतुलित मतलब ना कम ना ज़्यादा, उस प्रोपोर्शन में रखे, राइट प्रोपोर्शन में हो भाई, जितनी आपको ज़रूरत है उस हिसाब से उसको रखा जाए, ठीक है, तो वो बैलेंस डाइट यानी संतुलित आहार कहलाती है। Next we have beriberi, a disease caused by the vitamin deficiency of vitamin D. Deficiency होती है कमी, विटामिन बी की कमी के कारण जो रोग होता है तो वो बेरी बेरी कहलाता है। Carbohydrates, components of food that provide energy to the body. भोजन के वो कंपोनेंट, वो पार्ट जो कि एनर्जी प्रोवाइड कर, कर, करवाते हैं, ऊर्जा देते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। Fats, next we have fats, major source of energy in the diet. Diet का जो मेजर सोर्स है वो फैट्स होता है। Goitre and iodine deficiency disease, iodine की कमी से जो रोग होता है वो गोइटर कहलाता है। Minerals, nutrients needed in small amount for growth and maintenance of the body. वो न्यूट्रिएंट्स जो ग्रोथ यानी वृद्धि और मेंटेनेंस यानी रख रखाव, शरीर के रख रखाव और वृद्धि के लिए जो ज़रूरी हैं उनको मिनरल्स कहा जाता है। Nutrients, components in food that we need to grow and survive. भोजन के वो कंपोनेंट जो हमें चाहिए होते हैं ग्रो एंड सर्वाइव, मतलब जीवित रहने के लिए और ग्रो यानी कि वृद्धि यानी बढ़ने के लिए। Proteins, nutrients needed for growth and repair of the damage tissues. जो हमारी कोशिकाएँ हैं उनको उनको उनकी ग्रोथ और रिपेयर, कई बार वो डैमेज हो जाती हैं, ठीक है, तो उसकी उनकी रिपेयर करने के लिए प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है।
Next one is P E P C M. P C M हमारे बुक में रीडिंग के दौरान भी आया था। Protein calorie malnutrition and P E M is protein energy malnutrition. Ricket, a disease caused by deficiency of vitamin D. Vitamin D की कमी के कारण जो रोग होता है उसको रिकेट बोला जाता है। Roughage, fibrous matter in food which do not get digested. वो फाइबोरियस मैटर जो कि डाइजेस्टिंग यानी पच नहीं सकता उसको रफेज बोलते हैं। Scurvy, a disease caused by deficiency of vitamin C. Vitamin C की कमी के कारण होने वाले रोग को क्या बोला जाता है? Scurvy. Vitamins, vital nutrients required in limited amount. क्या है? जो कम मात्रा में न्यूट्रिएंट्स पोषक तत्वों की जरूरत होती है उनको क्या बोला जाता है? विटामिन्स। ये हमारे part A B part keywords हमारा पूरा हो गया। Now we are on part A. Filling the blanks are there. Filling the blanks हमारे पास हैं। देखिए कोशिश कर रहे हैं कि आपको पूरी तरह से विजिबल हो। पार्ट ए एक्चुअली इनमें बुक में वर्ड्स ही थोड़े छोटे होते हैं। Part A filling the blanks में क्या आएगा? Living organism need food to grow and survive. यहाँ दोनों फिलिंग the blanks में आएगा ग्रो एंड सर्वाइव। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जीवित जो प्राणी है, उनको भोजन क्यों चाहिए होता है? ग्रो मतलब वृद्धि के लिए एंड सर्वाइव मतलब जीवित रहने के लिए, उनको सर्वाइव करने के लिए। विटामिन ए डी ई के, ये बुक में भी आया था। Vitamin E D K are soluble in fat. किसमें आएगा? पहले वाले फिलिंग the blanks में क्या आएगा? Fat. And whereas vitamin B and C, underline में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, vitamin B and C are water soluble. Second one में यहाँ पे इस फिलिंग the blanks में आएगा हमारा वाटर सोल्यूबल, पानी में घुलने वाले। Deficiency of dash in diet, diet में जो विटामिन बी है उसकी कमी के कारण कौन सी डिजीज होती है? कॉल्ड बेरी बेरी। तो यहाँ पे हमारा विटामिन बी आएगा। Vitamin K helps in clotting of blood, क्या आएगा हमारा? Clotting of blood. Vitamin K help करता है क्लोटिंग ऑफ खून का थक्का जमने में। कोई चोट लग जाती है ना तो थोड़ी देर बाद आपने देखा होगा वहाँ पे ब्लड जम जाता है, तो वो विटामिन के हेल्प करता है उस चीज़ में। The dietary fibre constitute roughage. Dietary fibres में क्या होता है? रफेज होता है। Okay, now we have true and false.
Vitamins and minerals are body building foods. Vitamins और मिनरल्स क्या हैं? वो बॉडी बिल्डिंग फूड्स हैं, ये फॉल्स है हमारा, वो ग्रोथ के लिए और मेंटेनेंस के लिए यूज होते हैं। Our skin make vitamin E in presence of sunlight, no, vitamin D होता है वहाँ सनलाइट से जो होता है, तो ये भी फॉल्स है। Deficiency of phosphorus can lead to anaemia. Deficiency of phosphorus क्या है? उससे एमीनिया, एनीमिया होता है, ये भी फॉल्स है, नहीं। We should eat food that has all essential component in right proportion, that's true. Kwashiorkor occur, occur, occurs due to deficiency of the food fat in the diet. Kwashiorkor, uh, fat, uh, की डेफिशिएंसी के कारण होता है, दैट्स फॉल्स. ये हमारा क्या आएगा? फॉल्स आएगा। नाउ आज हम यहीं तक करेंगे, ठीक है। कीवर्ड्स और पार्ट ए और बी केवल आपको लर्न भी करना है, बुक में इनको आपने फिलअप्स करना है और कीवर्ड्स वहाँ से लर्न भी करने हैं। Okay, thank you so much.